तो जैसरी शाम आज हम बनाएंगे देशी स्टाइल में पास्ता, इसके लिए हमने गैस ओन करकर उस पर कड़ाई रख दिया है, कड़ाई में पानी उबलने के लिए डाल दिया है, उसमें नमक और थोड़ा सरसो का तेल डाल देते हैं, पानी जब हमारा उबलने लगे तब उ हमारे पास्ता अच्छी तरह से पप जाएं, तो उन्हें चलने में चान लेंगे और कड़ाई में प्याज लेशन टमाटर और हरी, मिर्च छोग तैयार करेंगे, कड़ाई में उयल डालकर इसमें लेसन और हरी, मिर्च ढाल दी है, लेसन सुरह लेशन। दालने के बाद हम क टालेंगे टामाटर जब हमारा अच्छे से गल जाए इसे चला देंगे थोड़ा सा इसमें नमक एड़ करेंगे ताकि टामाटर अच्छी से गल जाए अब इसमें प्याज डाल देंगे और इन्हें बूल लेंगे प्याज बूलने के बाद अब इसमें थोड़ी से मसाल याड़ करेंगे लाल मिर्च दनिया पाउडर हल्दी और नमक अब इसे मिक्स कर देंगे और इसे थोड़ा सा पकने के लिए पानी डाल देंगे और लो मेडियम ग्याज पर इसे थोड़ी देर के लिए रख देंगे अब इसमें यह पक जाए तो इसमें थोड़ा सा सोस डालेंगे सोस डालने के बाद इसे अच्छी से मिक्स कर लेंगे और इसे थोड़ी जरूर पकाएंगे मेडियम गैस पर अब इसमें जो हमने पास्ता वाल के रखे थे उसे एड़ कर देंगे और इने अच्छी से मिक्स कर लेंगे तो लीजिए फ्रेंड हमारे देशी स्टाइल में पास्ता बनकर तयार हो गए है पास्ता हमारे बनकर रेड़ी हैं आप इसे सोस के साथ सर्व करेंगे अगर हमारे वीडियो आपको अच्छी लगें तो लाइक करें तो लाइक करेंगे कर दो अगर टृक्दी लाइक करेंगे करेंगे जी लगे